नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल engineering Guruji में। मैं आज आप लोगों को बिना डायल गेज का, Bina formula का alignment सिखाने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो आप लोगों को बिना डायल गेज का, बिना formule का इजीली आप alignment कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट है इसका, कुछ नहीं होने वाला ना मोटर में ना पंप में, कोई भी इक्विपमेंट में ना स्पाइडर डैमेज होगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और दोस्तों एक मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो मेरे इस पेज में एक चैनल है, तो दिल से रिक्वेस्ट है मेरा, वो मेरा बेटा का चैनल है, नया ब्लॉगिंग का चैनल ओपन किया है और दिल से काम कर रहा है उसमें, तो उस चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो अगर उस चैनल में एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो मैं लाइव आके आप लोगों को alignment करके दिखाऊंगा और जो भी आपका क्वेश्चन है उसको मैं पूरा क्लियर बताऊंगा एकदम लाइव आके। तो उस चैनल को जाके सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, मेरा रिक्वेस्ट है। वो ब्लॉगिंग का चैनल है, नया दिल से मेहनत कर रहा है उसमें, तो प्लीज़ उस चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरे पेज में आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों को पहले मोटर का बेस को लूज कर लेना है अच्छी तरह से। उसके बाद ये एक कपलिंग है, देखिए alignment कितना आउट है, दस पंद्रह एम एम आउट है, अभी आप लोगों को दिखता होगा। तो मोटर का बेस लूज करने के बाद अभी कपलिंग को अच्छी तरह से उसमें फंसा लेना है और टाइट कर देना है। ये कपलिंग जो है स्पेसर जो कपलिंग है, कपलिंग के बारे में भी आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, इसमें बहुत कुछ सीखने मिलेगा आप लोगों को। और अगर इतना साल से मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ, अगर मेरे से कुछ भी आप लोगों ने सीखा है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है उस चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दिल से मेहनत कर रहा हूँ। तो मैं ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, आप जाइए विजिट कीजिए, आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं पक्का लाइव आके आप लोगों को सारे क्वेश्चन के आंसर दूंगा। तो कपलिंग को अभी अच्छी तरह से टाइट कर लेते हैं और फुल टाइट करने के बाद आपको alignment करके दिखाते हैं बिना डायल गेज का, बिना फॉर्मूला का। आउट देखिए कम से कम पंद्रह एम एम आउट है। मेरे को अभी मोटर को राइट साइड का तरफ शिफ्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और इसमें सिम भी डालना है। बहुत सारे क्वेश्चन रहते हैं कि सर ये सिम क्या होता है, तो टेक्निकल लाइन में आप लोगों को काम करना है तो इक्विपमेंट का नाम बहुत ज़रूरी है जानना। तो सिम किसको होता है वो भी मैं बताऊंगा। तो मोटर का बेस को अच्छी तरह से लूज करके थोड़ा मोटर को मैं शिफ्ट कर लेता हूँ राइट का साइड में, ठीक है। राइट साइड में शिफ्ट करने के बाद मैं इसको आप लोगों को alignment करके दिखाऊंगा।
तो अभी मोटर को लूज कर लिया हूँ, थोड़ा राइट साइड में इसको शिफ्ट कर लिया और अब इसको पूरा कपलिंग को अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। ये स्पेसर जो कपलिंग बोलते हैं, तो इसको अच्छी तरह से छः बोल्ट लगे रहते हैं इसमें, उसको टाइट कर लेना है अच्छी तरह से। और टाइट जब कर दीजिएगा, वो जो गैप दिख रहा है आपको, वो गैप नहीं दिखेगा उसके। तो इसको मैं अच्छी तरह से टाइट कर लेता हूँ, तो फिर मैं alignment करके दिखाता हूँ। और जो मेरा बेटे का चैनल है उस चैनल का नाम है राजवीर फैमिली ब्लॉग, तो उसमें जाके विजिट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो उसका एक हज़ार सब्सक्राइबर हो गया तो आप लोगों को मैं और दिल से सिखाऊंगा बहुत सारे, क्योंकि वो बहुत मेहनत कर रहा है, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा प्रमोट कर रहा हूँ और रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों से। तो इस कपलिंग को अच्छी तरह से मैं टाइट कर लेता हूँ। टाइट करने के बाद तो वो पूरा सीधा हो जाएगा। अभी आपको थोड़ा सा गैप दिख रहा होगा बीच में, तो जब वो पूरा फाइनल टाइट कर लेंगे तो वो पूरा टाइट होकर मिल जाएगा। ठीक है, वो उसको पूरा अच्छी तरह से मैं टाइट कर लेता हूँ। देखिए अभी मैं ये है सीम, आप लोगों को मैं बताना चाह रहा था कि सीम क्या है, ये सीम है। अभी मेरे को सीम डालना पड़ेगा क्योंकि मोटर डाउन है, तो सीम को पहले से कट कटिंग करके हम लोग रखे हुए हैं। बहुत सारे सीम कटिंग करके रखे रहते हैं बोल्ट का हिसाब से। वो इसका भी आता है एक एम एम का, दो एम एम का, आप जिस हिसाब से आपको डालना है उस हिसाब से आप वो उतना एम एम का सीट को काट के और सीधा रखना है, एकदम सीधा कर लेना, अच्छा से हैमरिंग से करके उसको पूरा सीधा करना है। ठीक है, वो क्या है ऊपर नीचे रहेगा तो फिर आपको alignment करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाला है। फिर इस तरह से मोटर का बेस बोल्ट को लूज करना है, बोल्ट को कभी भी बाहर मत निकालिएगा, बहुत परेशानी होगा आपको। तो ये खाली लूज कीजिए, लूज करने के बाद सिंपल ऐसे उठा के उसको स्क्रू ड्राइवर से डाल दीजिए। ठीक है, और जो एक बेस में डालिएगा चारों बेस में उतना ही डालना है आपको, ये चीज़ को याद रखिएगा। ठीक है, और इस तरह से आपको एक हेक्सो ब्लेड का टुकड़ा लेना है जिसका सरफेस सीधा हो। ठीक है, यही ट्रिक है, सबसे पहला ट्रिक है आपको जानना है। देखिए हेक्सो ब्लेड से ऐसे मिलाना है आपको, ठीक है, क्योंकि उसी का सरफेस जो है एक साइड का बराबर रहता है, तो आपको अच्छे से मिला के देखना है दोनों कपलिंग को। देखिए अभी जैसे थोड़ा सा हल्का गैप दिख रहा है तो मैं अभी मिला लेता हूँ इसको, मिलाने के बाद मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। ठीक है, ये आपको हल्का सा भी गैप नहीं दिखना चाहिए दोनों तरफ से, तब जाके आपको alignment पूरा एकदम ओके होगा। और चारों तरफ से चेक करना है उसको आपको, खाली एक साइड से नहीं। देखिए इधर से भी लगा के दिखाया, देखिए अभी देखिए गैप एकदम नहीं दिख रहा है, एकदम गैप कम है। ठीक है, और उसको पूरा बराबर करना है, थोड़ा सा ही मत छोड़िए, चारों तरफ से चेक कीजिए। इधर से भी देखिए आपको कहीं गैप नहीं दिख रहा होगा कपलिंग से। ठीक है, और आपको अभी देखिए सीधा खुद महसूस हो जाए कि ये सीधा है। ठीक है, और चारों जगह में ऊपर भी चेक करना है, नीचे भी चेक करना है और राइट लेफ्ट में भी चेक करना है आपको। ठीक है, अच्छे तरह से मिला के उसको तब जाके आपको टाइट करना है। और इसमें और एक चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। तो पहले अच्छे तरह से मिला लेता हूँ इसको, ठीक है। चारों तरफ से मिलाना पड़ेगा, बिना मिलाए इसको देखिए आपको दिखाता हूँ मैं अभी। ये देखिए कहीं भी आपको गैप नहीं दिखेगा, इतना अच्छा मिल गया अभी, एकदम सीधा है। अब चाहिए आपको एक फिलर गेज, ठीक है। ये दो ही चीज़ चाहिए। फिलर गेज में क्या करना है आपको, बीच का गैप को मेंटेन करना, वो भी कितना, ये सबसे अच्छा है जानना। तीन एम एम का गैप आपको मेंटेन करना, बस उससे ज़्यादा नहीं। तीन एम एम का गैप आपको मेंटेन करना है। और एक बोर में जो एक छेदा में जाएगा वो चारों तरफ आपको डाल के देखना है, उतना ही जाना चाहिए। बूस का जैसा, बूस जैसे टाइट जाता है वैसे आपको चारों तरफ ऊपर नीचे राइट लेफ्ट चारों तरफ आपको डाल के देखना है उसको कि उतना ही जाना चाहिए, ठीक है। उससे ज़्यादा एक तरफ कम है एक तरफ गैप ज़्यादा है तो आपको ये प्रॉब्लम है फिर आपका alignment में, फिर उसको आपको ठीक करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। इस तरह से आपको अच्छी तरह से चेक करना है, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, alignment एकदम सही होगा। देखिए मेरा alignment अभी कंप्लीट हो गया है, चारों तरफ से सब तरफ से ठीक है। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे रिक्वेस्ट को ज़रूर मानिएगा और मेरे बेटे के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर उसका एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो मैं आप लोगों को लाइव आके alignment के बारे में पूरा डिटेल्स बताऊंगा। जो आप लोगों को जानना है पूछ सकते हैं, पूरा डिटेल्स फार्मूले के साथ भी बताऊंगा, विदाउट फार्मूले भी बताऊंगा। तो उस चैनल को सपोर्ट कीजिए, जाइए और उसको सब्सक्राइब कीजिए। और अधिक कुछ अगर जानना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं अपना टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, उसको जाके ज्वाइन कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।